प्रधानमंत्री मोदी आज से यूरोप की यात्रा पर हैं, जिसमें वो पैंसठ घंटों में कुल 25 मीटिंग करेंगे, आठ राष्ट्राध्यक्षों से मिलेंगे और 50 उद्योगपतियों के साथ मंत्रणा करेंगे। इस पर राहुल गांधी ने पूछा है कि देश में बिजली नहीं आ रही और प्रधानमंत्री ट्रांसफार्मर पर चढ़कर फ्यूज ठीक करने की जगह विदेश यात्रा पर निकल रहे हैं। वामपंथी पार्टियों के नेताओं ने इस यात्रा की भर्त्सना करते हुए कहा है कि ऐसे समय में जब तेल के मूल्यों में भारी वृद्धि हो रही है, पीएम का तेल से चलने वाले हवाई जहाज से, जिसका माइलेज बहुत ही कम है, यूरोप की यात्रा पर जाना बताता है कि उन्हें गरीब और पिछड़े लोगों की कोई चिंता नहीं है। वहीं Ravish kumar ने आने वाले दिनों में यात्रा की असफलता पर पहले से ही लेख तैयार कर लिया है। उन्हें क्या-क्या कहना है ये तैयार है। उसकी एक कटिंग मेरे पास मेरे निजी उपग्रह से प्राप्त चित्रों के माध्यम से पहुंच गई है। उस कटिंग को पढ़ने से पहले आपसे आग्रह है कि आप सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल अवश्य दबाएं ताकि आपको हर नया वीडियो समय पर प्राप्त होता रहे। रवीश लिखते हैं, ऐसे समय में जब युवा उन्मादी हो रहा है, पढ़े लिखे लोग मस्जिदों के आगे सुअर का मांस फेंक रहे हैं, प्रधानमंत्री सामने आने से कतरा रहे हैं, मेरी हर एक प्राइम टाइम के एपिसोड में उनके लिए प्रश्न होता है कि तेल के दाम क्यों बढ़ रहे हैं। आईआईटी से पास गोरखपुर का मुर्तजा अब्बासी बेरोजगारी से इतना परेशान हो गया कि उसने आईसिस को फंड भेजना आरंभ कर दिया। वो चाहता तो इसी देश में कहीं पुल बना सकता था, लेकिन उसने कोई स्कोप न देखकर एक आतंकी समूह को योगदान देने की सोची। नोटबंदी हुई, आपने कुछ नहीं कहा, सह लिया। सहना एक राष्ट्रीय उद्योग बन चुका है। कम वेतन पर अधिक काम किए जा रहे हैं लोग। कोयला है लेकिन बिजली नहीं आ रही, और छाती ठोककर हिंदू मुसलमान करने वाली पार्टी या उसके नेताओं से उन्हीं के धर्म के सूरज पर कोई नियंत्रण नहीं है, जो कि पूरे उत्तर भारत में जहां इनकी सबसे गहरी पैठ है, छियालीस डिग्री तक तापमान बढ़ाए हुए है। आप ही बताइए कि इन क्षेत्रों में रह रहे अल्पसंख्यकों को कितनी गर्मी लग रही होगी। क्या आपको लगता है कि ये एक संयोग मात्र है कि रोजे के महीने में सूर्य की चमक स्वतः बढ़ गई है? जानकारी के लिए बताता हूं कि अमेरिका मोदी को लुभाने के लिए कठिन परिश्रम कर रहा है और अमेरिका की ही नासा ने हाल ही में पार्कर सोलर प्रोब भेजा है सूर्य की तरफ। एक पार्टी और एक व्यक्ति को किसी एक मजहब के लोगों से कितनी घृणा हो सकती है, उसका यह जीता जागता उदाहरण है कि रमजान, जिसमें राम का नाम आता है अंग्रेजी में, वैसे महीने में सूर्य अधिक चमक रहा, बिजली अधिक कट रही और ईद पर शुभकामनाएं देने से बचने के लिए आपका प्रधानमंत्री देश से भाग जाता है बहाना बनाकर। जहाज का दाम भी बता दूं या आप स्वयं ही गूगल कर लेंगे। प्रधानमंत्री से जुड़ी एक अन्य खबर में supreme court के मुख्य न्यायाधीश ने सरकार को कहा कि न्यायिक व्यवस्था के लिए ढांचे बनवाने के लिए सरकार एक ऐसी संस्था बनाए जिसके चीफ मुख्य न्यायाधीश स्वयं हो और राज्यों में उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस। माने भारत सरकार पैसे दे और जज लोग तय करें कि उनकी बिल्डिंग कहाँ बनेगी, कैसी बनेगी। दूसरा सुझाव उनका यह था कि राज्यों के उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश जब सेवानिवृत्त हो जाते हैं तो सरकार उन्हें वापस एक्सटेंशन दे दे और नौकरी पर रखे, क्योंकि जजों की भारी कमी चल रही है। प्रधानमंत्री और भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने दोनों ही सुझाव को नकार दिया। आप सोचिए कि कॉलेजियम सिस्टम से स्वयं को पूर्णतः हर नियंत्रण से मुक्त कर चुकी भारतीय न्याय व्यवस्था कितनी ढीठ है कि उसे अब रिटायर जजों को सेवानिवृत्ति के पश्चात भी नौकरी पर रखने को कह रहे हैं। यह ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि संभव है कि इनके भतीजे, जीजा के भाई, बीवी के भांजे आदि को अब सरकार सीधे कॉलेजियम के कहने पर ही नौकरी पर नहीं लगा रही, बल्कि उधर से फाइलें लौटाई भी जा रही हैं। इसी सभा में जहां सारे मुख्य न्यायाधीश, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री एवं अन्य विधि अधिकारी सम्मिलित हुए, वहीं पर के के venugopal जी ने ध्यान दिलाया कि राष्ट्र के विभिन्न न्यायालयों में चार दशमलव आठ करोड़ मामले लंबित हैं, जिसमें अंठावन लाख सिर्फ उच्च न्यायालयों में हैं, पैंसठ हजार सर्वोच्च न्यायालय में और बाकी निचली अदालतों में। वहीं venugopal जी ने यह जानकारी भी दी कि एक लाख से अधिक केस ऐसे हैं जो तीस सालों से लंबित हैं, जिसमें दस से पंद्रह साल का समय उच्च न्यायालयों ने ले रखा है। एक केस की औसत आयु आठ वर्ष होती है भारतीय न्यायालयों में। काफी गंभीर बातें कही गई। रमन्ना साहब ने भी कहा कि सारी बातें उचित हैं और उन्होंने भी कई बार उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से इन्हीं बातों पर काफी चिंतन किया है। चिंतन तो देश का हर नागरिक कर रहा है महोदय, चिंतन के बाद आपने क्या किया यह तो बताइए। अभी कुछ दिन बाद चले जाएंगे छुट्टी पर, निर्लज्ज होकर इन्हीं आंकड़ों की अनदेखी करके। जब supreme court को हाई प्रोफाइल वकीलों को आधे घंटे के भीतर केस की सुनवाई का समय देने, फिल्म के सीन काटने, संसद द्वारा पास कानूनों पर जबरन राय देने, जहां राय देना हो वहां चुप रहने आदि से समय मिलेगा, तब तो आप उस गंभीर चिंतन के आगे कुछ कर पाएंगे। समस्या यह है कि आपको समस्या पर बकैती करने का तो समय है, ताकि आप दिखें कि आप अत्यधिक चिंतित हैं। कहने को तो ये जज लोग कह देंगे कि उन्हें रात में नींद नहीं आती इतने लंबित मामले देखकर, लेकिन वो भी जानते हैं कि जनता तब उन्हें कहेगी जज साहब कोर्ट मत जाइए, नेटफ्लिक्स पर कॉमेडियंस के लिए विशेष कार्यक्रम बनाए जा रहे हैं, वहां का फॉर्म भर लीजिए। भारत सरकार ने शाह फैजल नाम के आईएएस अधिकारी को तीन साल बाद पुनः प्रशासन में जगह दे दी। तीन साल पहले फैजल ने भारत सरकार पर कश्मीरियों की निरंकुश हत्याओं का आरोप लगाने के बाद Facebook पर बताया था कि वह प्रशासनिक सेवा से त्यागपत्र दे रहा। तीन साल तक केंद्र सरकार ने उसका त्यागपत्र नहीं स्वीकारा।
तीन साल में पहले एक साल तक फैजल ने अपना प्रोपेगेंडा चलाया, इस राष्ट्र की छवि को हानि पहुंचाई। पहले भी भारत को इसने रेपिस्तान बताया था, फिर वो राजनीति में आए, कश्मीर केंद्र शासित हो गया। तत्पश्चात उन्होंने मोदी जी पर चालीसा लिखना आरंभ किया और अब वो वापस कश्मीर की नई पहचान बन गए। सबका विश्वास का जीता जागता उदाहरण है फैजल। फैजल का खून खौला, फैजल ने खूब प्रपंच फैलाया, फिर फैजल घर आ गया तो मोदी सरकार ने कहा परमिशन तो लेना चाहिए था ना आपको, ऐसे कैसे छोड़ देंगे। आपको सरकार ने इस आशा से टॉप करवाया था कि लोग को लगे कि देश में मुसलमान भी टॉप कर सकता है, वो भी कश्मीर से, और आपने फिर मोदी जी ने उन्हें वीडियो कॉल करके यह गाना सुनाया, अच्छा सिला दिया तूने मेरे प्यार का, यार ने ही लूट लिया घर यार का। गर्मी का स्तर बढ़ता जा रहा है और मीडिया वाले हर बार की तरह लड़कियों की तस्वीरें छापकर बता रहे हैं कि इस साल का तापमान पिछले 144 साल का रिकॉर्ड तोड़ चुका है। ऐसे ही बारिश होती है तब भी छतरियां निकाले नवयुवतियों की ही तस्वीरें समाचार पत्रों में छपती हैं। प्रश्न यह है कि क्या लड़कों को गर्मी नहीं लगती? क्या उन्हें बारिश में भीगना पसंद नहीं, या उनके बापों ने उन्हें छाते खरीद कर नहीं दिए? बोर्ड परीक्षाओं के परिणामों में भी हर साल लड़कियों ने मारी बाजी, यह कहकर हमें सालों से अपमानित किया जाता रहा। हम में क्या कांटे लगे? इसी बात से दुखी चल रहे एक नवयुवक ने वायरल होने की आस में एक स्कूटी पर उसकी सीट पर डोसा बना दिया। मुझे पूरा विश्वास है कि इस विलक्षण कृत्य के बाद भी अगले दिन समाचार पत्र में यही छपा होगा कि वह स्कूटी फलां लड़की की थी, उसके बाप का नाम ये है, वो फलां रोड के फलां मोहल्ले में रहती है और उसकी सहेलियां अक्सर डबल लोडिंग करके पैर टिकाकर स्कूटी को रोकने का जतन करती रहती। योगी जी ने पिछले कुछ दिनों में बुलडोजर छोड़कर लाउडस्पीकर खुलवाने पर अधिक ध्यान दे दिया है। बुलडोजर मॉडल को कई सरकारें अपनाने लगी थी तो राष्ट्रीय सिग्मा मेल श्री yogi aditynath जी के हृदय में कुछ नया करने की इच्छा बलवती हुई। महाराज जी ने कहा कि लाउडस्पीकर उतरवाना उचित रहेगा। हाल ही में प्राप्त हुए वीडियो में यह देखा जा सकता है कि हर मजहब के लोग इसमें स्वयं ही योगदान दे रहे हैं। सांप्रदायिक सद्भाव का यह उदाहरण उत्तर प्रदेश में ही संभव है। कुछ लोगों का प्रश्न है कि इतने लाउडस्पीकर का योगी जी करेंगे क्या? मेरा आकलन यह है कि सारे लाउडस्पीकरों को एक साथ रखकर योगी जी उस पर बुलडोजर चलवाएंगे। इससे समाज में एक अच्छा संदेश जाएगा कि योगी जी बुलडोजर से घर नहीं तोड़ रहे। योगी जी को मठ भेजने और प्रधानमंत्री मोदी को हिमालय भेजने के बाद हिंदुओं से यह पूछने वाला ओवैसी कि उसके बाद तुम्हें कौन बचाएगा, हैदराबाद में मुसलमानों की एक रैली को संबोधित करते हुए रोने लगा। इस पर परेश रावल ने पूछा, क्या नेता बनेगा रे तू? ओवैसी ने कहा कि वो लोग यानी भाजपा सरकारें मुस्लिमों को साफ करने का प्रयास कर रहे हैं। इस पर कई लोगों ने कहा कि ये डर अच्छा है। ओवैसी ने यह नहीं बताया कि उसका भाई पंद्रह मिनट पुलिस हटाने की बात करके क्या साफ करने की बात कर रहा था। योगी को मठ भेजने वाला बयान तब आया था जब इसे लग रहा था कि अखिलेश की साइकिल आएगी और azam khan फिर से सत्ता चलाएगा। भैंस खोने पर पुलिस महकमा लगा देने वाले azam khan आज किस स्थिति में है, कोई कुत्ता भी उसे पूछ नहीं रहा। सुनो ओवैसी, हिंदुओं को कोई मोदी या योगी नहीं बचाएंगे। कन्वर्ट होकर संख्या बढ़ाने वाले लोग वीर नहीं, कायर होते हैं। कायरों की संतानें स्वयं को शूरवीर बताने के लिए भले ही काल्पनिक कहानियां फॉरवर्ड करती रहे, परंतु सत्य यही है कि तीन महीने के अंदर हिंदुओं को ललकारने के बाद स्वतः तुम्हारा विलाप आरंभ हो जाता है। पाकिस्तान से आ रहे समाचार में वहां के एक टीवी चैनल ने पाकिस्तान के नए पीएम के इवेंट की कवरेज ना कर पाने पर सत्रह लोगों को नौकरी से निकाल दिया। मुझे पहले लगा कि प्रणय रॉय के एनडीटीवी ने ऐसा किया है और रवीश को निकाल दिया। फिर पता चला कि नहीं नहीं, ये वाली खबर जो एनडीटीवी ने चलाई, भले वो पाकिस्तान का राष्ट्रीय चैनल है, परंतु वहाँ और भी मीडिया चैनल है। इसकी जड़ में जाने पर पता चला कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उनके पास कोई अच्छा लैपटॉप नहीं था। संभव है कि वो लोग अभी भी 512 एमबी रैम और 80 जीबी हार्ड डिस्क वाले पेंटियम द्वितीय से काम चला रहे होंगे। जिस राष्ट्र में टमाटर और नान पर आफत है, वहाँ हाई एंड लैपटॉप मिलना तो असंभव ही है। हाँ, उन्होंने सुमैया तारा से लैपटॉप नहीं मांगा, यह आश्चर्यजनक बात है। अखंड भारत का हिस्सा होते तो एक हाथ में पत्थर होने पर भी मोदी जी उन्हें दूसरे हाथ में लैपटॉप अवश्य ही पकड़ा देते, बिकॉज सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रकाश, सबका निकास, सबका लॉलीपॉप, सबका लैपटॉप। कमेंट में और भी राइमिंग कविता करें और बताएं कि मोदी जी को इनके लिए और क्या-क्या करना चाहिए। एनडीटीवी ने ही दूसरी खबर में बताया है कि नए प्रधानमंत्री ने सऊदी अरब से आठ बिलियन डॉलर का पैकेज पाने में सफलता पाई। भीख मांगने को पैकेज सिक्योर करना एनडीटीवी ही कह सकता है। पाकिस्तान के अपने अखबार वाले डॉन डॉट कॉम भी शहबाज शरीफ की यात्रा के बाद यह नहीं लिख रहे हैं कि वहां से पैकेज मिला, क्योंकि मिला नहीं है। उन्होंने भी यही लिखा है कि सऊदी इस बात पर विचार कर रहा है कि पाकिस्तान को जो पहले तीन बिलियन का कर्ज दिया है उसे बढ़ाया जाए या नहीं। लेकिन एनडीटीवी नहीं चाहता कि उसके अपने देश के लोगों में ईद के शुभ अवसर पर निराशा फैले। असली राष्ट्रभक्त का अवार्ड निशान पाकिस्तान तो इन्हें दिया जाना चाहिए। महाराष्ट्र में एक पिता ने अपनी पुत्री का विवाह तय वर से ना करके किसी और से तब कर दिया जब दूल्हा दारू पीकर नाचने में व्यस्त था और चार की जगह आठ बजे मंडप में पहुंचा। अब इसमें चुटकुला क्या बनाया जाए। हमारी तरफ बिहार में दुआर लगी, यानी बारात के लड़की के घर द्वार तक पहुंचने में प्रायः दो तीन घंटा अधिक तो लगता ही है। मुहूर्त कभी का हो, बारात जहां ठहरी है वहां से विवाह मंडप तक आने में दो घंटे अगर ना लगे तो ना तो बारातियों को मजा आता है, ना वधू पक्ष की तैयारी ठीक से हो पाती है। वधू पक्ष भी जानता है कि समय से दो तीन घंटे लेट ही आएंगे तो पूड़ियाँ तलने से लेके मंडप में ताजे पुष्प गुच्छ बांधने तक अंतिम समय तक प्रतीक्षा की जाती है। परंतु बिहारी सिंगल युवाओं से निवेदन है कि समय से पहुंचे, वरना पिताजी लोग अब क्रिएटिव होते जा रहे हैं। mumbai indians ने नवे मैच में अपनी पहली जीत दर्ज की।
इससे वजह से पिताओं ने चैन की सांस ली, जो हमेशा शर्मा जी के लड़के को देखो ये कहकर अपने बेटों को बेइज्जत करते रहते थे। सूत्रों से मिली सूचना के अनुसार उनके बेटे पिछले कई सप्ताह से उनसे राह चलते पूछ लिया करते थे, वो शर्मा अंकल का लड़का आजकल क्या कर रहा है पापा? तो उनसे उत्तर देते नहीं बनता था। इसी के साथ chennai superkings के कप्तान रविंद्र जडेजा ने dhoni से कहा कि कप्तानी वही करे तो उचित रहेगा। dhoni ने भी टीम हित में यह फैसला लिया कि ठीक है, कर लेंगे। चेन्नई ने सदैव ही mumbai indians को कड़ी टक्कर दी हर सीजन में। इसी परंपरा को जीवित रखते हुए इस साल भी दोनों ही टीमें नंबर एक और दो के जगह के लिए नीचे से प्रयासरत हैं। फैंस ने कहा कि नीचे के टीमों के अलग से प्लेऑफ कराए जाएं। इस पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के समर्थक नाराज हो गए कि जिस वर्ष वो लोग नीचे के चार में नहीं हैं उसी साल ऐसे विचित्र प्लेऑफ की बातें हो रही। कोहली के न चलने का दुख तो इन्हें है ही, साथ ही पांचवें नंबर की टीम होने पर वो ना तो नीचे के प्लेऑफ में आ पा रहे हैं ना ऊपर के। कोहली कट्टर समर्थक समूह ने नरेंद्र मोदी को ज्ञापन दिया है, परंतु भाजपा समर्थक जनता ने ज्ञापन रास्ते में यह कहकर फाड़ दिया कि दिवाली पर कोहली बहुत ज़्यादा ज्ञान देता रहता है। कश्मीर में लश्कर के दो आतंकी पकड़े गए, जिन्हें सेना ने हाइब्रिड आतंकी कहा है। इससे पहले कि ऑल्ट न्यूज चीख कर यह छापे कि नहीं, सोलर पावर से नहीं चलता हाइब्रिड आतंकी, सेना ने स्वयं ही बताया कि ये वो ऐसे आतंकी होते हैं जो अपने संचालक यानी हैंडलर के कहने पर आतंकी गतिविधि को अंजाम देते हैं और उसके बाद वापस वो अपने दैनिक क्रियाकलाप में मग्न हो जाते हैं। सेना और ऑल्ट न्यूज से इतर मेरी वैज्ञानिक राय अगर ली जाए तो हाइब्रिड आतंकी वो होते हैं जिन्हें मोदी जी दूसरे हाथ में कंप्यूटर देते हैं कि पत्थर चलाने के बाद इस पर एक्सेल सीट और पीपीटी के माध्यम से अपने कैरियर में भी आगे बढ़ो, बिकॉज सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रकाश, सबका निकास, सबका लॉलीपॉप, सबका लैपटॉप। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने यूएपीए आरोपित सलीम खान को जमानत देते हुए कहा कि केवल जिहादी सभाओं में जाने, जिहादी ट्रेनिंग की सामग्री खरीदने और सदस्यों के रहने की व्यवस्था आदि करने से कुछ साबित नहीं होता। बिल्कुल उचित निर्णय है जज साहब का। हाल ही में 10-12 करोड़ का फ्रॉड करने वाली राणा अयूब को दिल्ली उच्च न्यायालय ने यह कहकर विदेश यात्रा की अनुमति दे दी कि यह कोई बहुत बड़ा घोटाला नहीं है और उसके माँ बाप भी बूढ़े हैं। वहीं इसी देश में लाखों लोग ऐसे हैं जो जमानत का पैसा ना दे पाने के कारण जेलों में सड़ रहे हैं, जिनके माँ बाप मर गए, चोरी की रकम हजार या कुछ लाख में थी। भारत में अंडर ट्रायल कैदियों में दो तिहाई से अधिक सत्तर प्रतिशत लोग गरीब या निरक्षर या लगभग निरक्षर हैं, जो बेल की धनराशि देने में अक्षम होते हैं और हजारों मामलों में अपनी अधिकतम सजा से भी अधिक समय तक सुनवाई की पहली तारीख की प्रतीक्षा में बिता देते हैं। दो सौ अड़सठवीं लॉ कमीशन की रिपोर्ट में कहा गया है कि अमीर और प्रभावशाली व्यक्तियों को बेल मिलने में अत्यंत ही सहजता होती है, जबकि गरीब और पिछड़े लोग जेलों में अकारण ही सड़ते रहते हैं क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते। anushka sharma के जन्मदिन पर Virat Kohli ने लिखा, ईश्वर को आभार कि आपने जन्म लिया, आप नहीं होती तो पता नहीं मैं क्या कर रहा होता। विराट भाई के इस प्रश्न का उत्तर तो कई लोग दे देंगे कि अनुष्का नहीं आती तो आप पटाखे चला रहे होते और दिवाली पर ज्ञान देने की जगह बैटिंग पर ध्यान देते। पिंक विला ने इसे स्वीटेस्ट बर्थडे विश कहा है और यह भी लिखा है कि वाइफी ने इस पर प्रतिक्रिया भी दी है। पिंक विला के लिए अगर आप स्वीटेस्ट बर्थडे विश लिखकर इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको गूगल के कई पेज पर हेडलाइन में हर ऐरे गहरे नत्थू खैरे सेलिब्रिटी के हर इंस्टाग्राम बर्थडे विश के लिए आपको स्वीटेस्ट शब्द का प्रयोग दिख जाएगा। इसलिए कई बार कहा जाता है कि पत्रकार चाहे आप इंटरटेनमेंट बीट के ही बनो, खबरें इंस्टाग्राम के पोस्ट से ही बनाओ, लेकिन भाषा का ज्ञान होना आवश्यक है कि स्वीट, स्वीटर और स्वीटेस्ट में अंतर होता है। साथ ही पत्नी को वाईफाई लिखने का मतलब समझ में नहीं आया, ऐसे ही चलता रहा तो एक दिन वाईफाई भी लिख सकते हैं। खैर, आज का एपिसोड यहीं समाप्त होता है। शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें। जुड़ने के लिए आभार। नमस्कार।